जय मसीह की दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है इब्रानियों की पत्री, उसका चौथा भाग और उसका सोलहवां वचन। वचन कहता है, अतः हम साहस के साथ अनुग्रह के सिंहासन के निकट आए कि हम पर दया हो और अनुग्रह पाएं कि आवश्यकता के समय हमारी सहायता हो। धन्यवाद परमेश्वर इस वचन के लिए। वचन हमें क्या बताता है दोस्तों, और ये अनुग्रह का सिंहासन क्या है? जिस सिंहासन पर पिता परमेश्वर बैठा है, जिस सिंहासन के पास यीशु मसीह है, उस सिंहासन से हमारे लिए सिर्फ अनुग्रह की वाणी आएगी। उस सिंहासन से परमेश्वर का अनुग्रह ही हमारे लिए प्रकट होता है। क्रोध नहीं, न्याय नहीं। वो अनुग्रह के सिंहासन के करीब हमको रहना है, साहस के साथ, उम्मीद के साथ, कृपा के साथ। हालेलुया। धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर, क्योंकि हमारा महायाजक, हमारा यीशु ऐसा नहीं है कि वो हमारी निर्बलताओं में हमारी सहायता ना करे, क्योंकि वो निर्बलताओं से होकर गुजरा है। उसने हमारी तरह कष्ट सहे, उसने हमारी तरह जीवन जिया, लेकिन फिर भी पाप नहीं किया। इसलिए दोस्तों, वो शक्ति जो यीशु मसीह की है वो हम में है, वो सामर्थ्य जो यीशु मसीह का है वो हम में है। इसलिए हम साहस बढ़ते हैं, हम अपने अंदर साहस पैदा करें, हर पल हर क्षण उस साहस के साथ अपने जीवन को बिताएं कि अनुग्रह के सिंहासन हमारे साथ हमारे सामने है। हमें अनुग्रह के सिंहासन के सामने खड़ा होना है और उसका आशीष पाना है। दोस्तों, अनुग्रह क्या है? अनुग्रह वो है कि जो हमने नहीं किया लेकिन हमने पाया। हमने कुछ मेहनत नहीं की लेकिन हम धर्मी बन गए उसके अनुग्रह के द्वारा। वो अनुग्रह के सिंहासन पर बैठा हुआ हमें देखता है, हमसे प्यार करता है, हमें निहारता है और हमें संवारता है। धन्यवाद पिता परमेश्वर। इसलिए वो कहता है कि अनुग्रह पाएं और आवश्यकता के समय हमारी सहायता हो। अनुग्रह वास्तव में क्या है यीशु मसीह के द्वारा? अनुग्रह में बताता है कि आवश्यकता के समय हमारी सहायता होगी। हमें कोई भी आवश्यकता हो मेरे भाई मेरे दोस्तों, हमें डरने की जरूरत नहीं है, हमें चिंता करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वो पिता परमेश्वर के दाहिनी ओर बैठा हुआ है, वो हमारा मध्यस्थी है और अनुग्रह के सिंहासन के सामने हमें साहस के संग खड़ा होना है, क्योंकि हमारी आवश्यकता पूरी होगी। परमेश्वर जानता है, पिता जानता है, यीशु जानता है कि हमें किस चीज की जरूरत है। इसलिए हम जब भी कुछ इच्छा करें यीशु मसीह के द्वारा, हम जब भी कुछ इच्छा करें, हम जब भी कुछ मांगे पिता परमेश्वर की मर्जी के द्वारा, आप विश्वास करें कि वो आपकी आवश्यकता पूरी होगी। लेकिन कब होगी? समय के अनुसार। समय के अनुसार जब हमें जरूरत होगी वो जानता है, और उसी पल उसी क्षण हमें वो खजाना मिल जाएगा, हमें उस हमें उसका आशीष मिलेगा और हमें डरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि परमेश्वर ने हमें डर की आत्मा नहीं दी है। हालेलुया। इसलिए धन्यवाद देते हैं उस पिता परमेश्वर की। हम धन्यवाद देते हैं कि पिता परमेश्वर अनुग्रह के सिंहासन पर बैठा हमारे सामने है। आइए दोस्तों, हम प्रार्थना करते हैं।
आज की सुबह अद्भुत है, ये वचन अद्भुत है। पिता परमेश्वर तेरा प्यार अद्भुत है। परमेश्वर तूने हमको चुना और इस काबिल समझा, इसके लिए हम तेरा धन्यवाद देते हैं। हम तेरी इच्छा के अनुसार चलें, हम उन आत्माओं की सेवा करें जिसको तूने चुना है। परमेश्वर हम धन्यवाद देते हैं। आइए सुनने वालों भाई बहनों, परमेश्वर के चरणों में आइए, अपने आप को नतमस्तक करिए उसके चरणों में और आशीष पाने के लिए तैयार हो जाइए, क्योंकि आप अनुग्रह के सिंहासन के सामने हैं। धन्यवाद पिता परमेश्वर। सुनने वालों के लिए आशीष, सुख और चंगाई मांगता हूँ। यीशु मसीह के पवित्र सामर्थ्य नाम से मांगता हूँ। प्रार्थना आपने सुनी और कबूल की। आमीन, आमीन।